उर्दू के चाहने वालों को अब्दुल्रोव सिद्धीखी का आदाब Welcome to our podcast मैं शायर तो नहीं दोस्तों आज मैं पीरजादा खासिम का कलाम लेकर हाजिर हुआ हूँ मौतरम पीरजादा खासिम एक आलिम, शायर, साइंस दां और माहिर तालीम की हैसियत से जाने जाते हैं पीरजादा की पैदाईश 8 फरवरी 1943 को दिल्ली में हुई थी उनका परिवार देश के बटवारे के बाद पाकिस्थान जाबसा अपनी शायरी से पीरजादा खासिम ने हमेशा हिंद पाक के हालात को सुधारने और मुशायरों के जरिये दोनों देशों को पास लाने की काविश की अपनी शायरी में इशारों किनारों में ही हमेशा सामाजी और सियास्ती पहलूओं पर रोशनी डालते रहे उनके कुछ शेर सुनिये जो मुझे बेहत अजीज है तुम्हें जफा से नायों बाज आना चाहिए था अभी कुछ और मेरा दिल दुखाना चाहिए था जिन्दगी ने चेले हैं सब अजाब दुनिया के बस रहे हैं आँखों में फिर भी खौब दुनिया के उसकी ख्वाहिश है कि अब लोग न रोएं न हसें उसकी ख्वाहिश है कि अब लोग न रोएं न हसें बेहिसी वक्त की आवाज बना दी जाएं एक सजा और असीरों को सुना दी जाएं एक सजा और असीरों को सुना दी जाएं यानि अब जुर्म असीरी की सजा दी जाएं एक गजल शुरू कर रहा हूं जहां पीर्जादा साहब खुद कलामी करते कोई नजर आते हैं गम से बहल रहे हैं आप, आप बहुत अजीब हैं गम से बहल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं, दर्द में ढल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं, साया ये वसल कप से हैं, आप का मुन्तजिर मगर हिज्र में जल रहे हैं आप आप बहुत अजीब है साया ये वसल कपसे है आपका मुन्तजिर मगर हिज्र में जल रहे हैं आप बहुत अजीब है अपने खिलाव फैसला खुद ही लिखा है आपने हाद भी मल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं वक्त ने आरजू की लौ देर हुई बुझा बी दी अभी पिगल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं अभी पिगल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं दाइरावार ही तो है, इश्के रास दे तमाम राह बदल रहें हैं, आप बहुत अजीब हैं अपनी तलाश का सफर, खत्म भी कीजिए कभी खुआप में चल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं खुआप में चल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं गम से बहल रहें हैं आप, आप बहुत अजीब हैं ताजा गजल छेड़ रहा हूं, मेरी तरफ मतवचे हो जाएं जख्म दबे तो फिर नया, तीर चला दिया करो दोस्तो अपना लुटफ खास याद दिला दिया करो एक इलाज दाई मी है तो बराए तिश नगी पहले ही घूट में अगर जहर मिला दिया करो शहर तलब करे अगर तुमसे इलाज तीर गी साहिब एक तियार हो आग लगा दिया करो मख्तल गम की रौन खें खत न होने पाएंगी मख्तल गम की रौन खें खत न होने पाएंगी कोई तो आही जाएगा रोस सदा दिया करो जजबे खाक पर वरी और सुकून पाएंगा खाक करो हमें तो फिर खाक उड़ा दिया करो खाक करो हमें तो फिर खाक उड़ा दिया करो जख्म दबे तो फिर नया तीर चला दिया करो दोस्तों अपना लुटफ खास याद दिला दिया करो एक ताजा गजर शुरू कर रहा हूँ खून से जब जला दिया एक दिया बुझा हुआ फिर मुझे दे दिया गया एक दिया बुझा हुआ अपने तो एहदे शौख के मरहले सब अजीज थे हमको विसाल सा लगा एक दिया बुझा हुआ एक ही दास तानिशब एक ही सिलसिला तो है एक दिया जला हुआ एक दिया बुझा हुआ शोला हवा नजात था फिर भी हवा के हात ने बस यही फैसला लिखा एक दिया बुझा हुआ मह्फिल रंगो नूर की फिर मुझे याद आ गई मुझे याद आ गई फिर मुझे याद आ गया एक दिया बुझा हुआ मुझको नशात से फुजू रस्मे वफा अजीज है मेरा रफी खिशब रहा एक दिया पुझा हुआ दर्द की काइनात में मुझसे भी रोश नी रही वैसे मेरी बिसात क्या एक दिया पुझा हुआ सब मेरी रोश नी ये जा हर्फे सुखन में ढल गई और मैं जैसे रह गया एक दिया पुझा हुआ एक नई गजल शुरू कराओ हमारी तरह कोई दूसरा हुआ भी नहीं वो दर्द दिल में रखा है चुला दवा भी नहीं हमारा दर्द अजब मरहले में है कि जहां वो बे सुखन भी नहीं और लब कुशा भी नहीं चश्म शौख मदाम जो घम अभी सर शाख अलम खुला भी नहीं अजीब तरहा से रोशन हुई है खल्वत घम की रोशनी है बहुत और दिया जला भी नहीं ये दश्टे शौख बहुत आफियत गजीदा है की अब यहां पे तो इमकान नक्ष पा भी नहीं मैं ऐसे शख्स को जिन्दों में क्या शुमार करूं मैं ऐसे शख्स को जिन्दों में क्या शुमार करूं जो सोचता भी नहीं खुआप देखता भी नहीं मेरे तीन फेवरिट शेर आ रहे हैं तब जो चाहूंगा ये इश्क खाक ही होने का नाम था सो हमें सिला मिला भी बहुत और सिला मिला भी नहीं ये अस्रे नो की चिताओं में आख कैसी है के रूह राख हुई और बदन जला भी नहीं ये अस्रे नो की चिताओं में आख कैसी है के रूह राख हुई और बदन जला भी नहीं तमाम उम्र अजब वज़ादारियों में कटी उसे अजीज रखा जो हमारा था भी नहीं उसे अजीज रखा जो हमारा था भी नहीं गजलें तो आपने बहुत सुनी है एक नजम सुनी ये आज की आखरी नजम है तेजी से गुजर रहा था एक पल मुश्किल था उसे असीर करना तेजी से गुजर रहा था एक पल मुश्किल था उसे असीर करना फिर भी मेरे हाथ आ गया वो मुठी मेरी समा गया वो फिर भी मेरे हाथ आ गया वो मुठी मेरी समा गया वो उजलत जदा बेकरार लम्हा यक लम्हा वसद हजार लम्हा मैंने कहा ऐ फिगार लम्हें हंगा में सुकून पे बार लम्हें क्यूं तुझ को लगे हैं पर सुनूँगा मैं तुझ से तेरी खबर सुनूँगा मुठी में बहुत वो कस्मकसा आया फिर लप सुकन अजीब लाया बोला के फ़क्त यही कहूंगा के लम्हा हूं मगर सदी बनूगा फिर तेज सफर में ढल गया वो, मुठी से मेरी फिसल गया वो, और दूर कहीं निकल गया वो फिर तेज सफर में ढल गया वो, मुठी से मेरी फिसल गया वो, और दूर कहीं निकल गया वो अगर आपको हमारा पॉड़केस्ट पसंद आया हो, तो अपने दोस्तों से जरूर शेयर करियेगा थैक्स पूर लिसनिंग, अब्दुल्रोव सितिल की इजासत चाना है, स्टे सेव, लव यॉ आल